वेलकम बेक तो अनदर वीडियो दो आटो मोबेल एक्सपर्ट आज हम आपसे बात करने वाले हैं टाटा नेक्सन इलेक्ट्रिक के बारे में टाटा नेक्सन इलेक्ट्रिक नवंबर 2020 तक कुल 200 यूनिट तक बेज दी गई है यह एलेक्ट्रिक कार तीन वेरियंट में उपलब दे इसकी प्राइस 13.99 लाग रूपे से शुरू होकर 16.25 लाग रूपे एक्सपरू म्यूडली के बीच आती है इसमें 30.2 किलो वाट हार की बैटरी पैक दिया गया है कमपनी के अनुसार या सिंगल चार्ज में 300 किलो मेटर से ज़्यादा सफर तै कर सकती है टाटा मोटर इस साल जनबरी में नेक्सन को लॉंच किया था यह देश की सबसे पहली लंबी रेंज की सखसी इलेक्ट्रिक कार है पिछले तीन मैने सितंबर से नबंबर के बीच इसके 1000 यूनिट बिके हैं जबकि अन्य यूनिट पहले से ही बिक चुके थे नेक्सन इवी को फेसलिप्ट नेक्सन पर त्यार किया गया है इसमें 7.0 इंच का टचस्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम, सन रूफ और आटो एसी जैसे फीचर दिये गए है पेसेंजरों की सुरक्षे के लिए इसमें डियल एयर बेक, EVD के साथ ABS और येयर पार्किंग सेंसर जैसे फीचर भी स्टेंडर्ड दिये गए है टार्टा नेक्सन EV में एक एलेक्ट्रिक मोटर लगी है जिसमें 30.2 किलोबाट हर की बैटरी पेक से पावर मिलती है इसका पावर आउटपूट 129 PS और 245 NM टॉर्क है कमपनी के अनुसर इसकी बैटरी DC Fast Charger से 80% चार्ज होने में मेच एक घंटे का समय लगाती है कमपनी के अनुसर फोर्स चार्ज होने में यह 312 किलोमेटर तक की रेंज को तै कर सकती है इसमें दो ड्राइविंग मूड, स्पोर्ट्स और ड्राइब दिये गए हैं टान एक्षन एवी एक सब 4 मीटर एलेक्ट्रिक SUV है इसके कंपेरिजन में MG ZS EV और हुंडई कोना एलेक्ट्रिक आती है टान एक्षन की प्राइस 13.99 लाग रुपे से शुरू होकर 16.25 लाग रुपे है जबकि MG ZS EV की कीमर 20.88 लाग से शुरू होकर 23.51 लाग रुपे है भही हुंडई एलेक्षन कोना की कीमर 23.75 लाग से शुरू होकर 23.94 लाग रुपे है टान एक्षन अभी देश की लंबी रेंज की एलेक्ट्रिक कार है जो की सबसे सस्ती है कमपनी को चुनंदर शहरों में एक्षन EV सस्क्रिप्शन बेश पर भी दे रही है 2021 तक इसके कमपेरिजन में महिंद्रा XUV3W एलेक्ट्रिक की एंट्री भी हमें देखने को मिल सकती है अगर आपको हमारी वीडियो थोली फिर इंफर्मेटिब लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें साथ ही हमारे चैनल ता आटो मुबाइल एक्सपर्ट को सबस्क्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिक्शन आपको मिल सके साथ ही अगर आपके कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट में जरूर बताएं धन्यवाद